हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ एटॉमिक स्ट्रक्चर का ही एक न्यू टॉपिक जो है difference between orbit and orbital. ये class 11th के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिसमें पूछा जाता है कि Orbit और Orbital में डिफरेंस क्या है, और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है नील्स बोर के लिमिटेशंस को समझने के लिए। जो Orbit कंसेप्ट नील्स बोर ने दिया था वो बाद में हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल की वजह से क्या हो गया था, फेल हो गया था, जिसके बाद Orbital कंसेप्ट आया था। तो उसको समझने के लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो आज हम डिस्कस करेंगे difference between Orbit and Orbital point wise one by one. तो सबसे पहले हम देखते हैं Orbit और Orbital में जो पहला डिफरेंस है वो इनकी डेफिनेशन का है कि Orbit की डेफिनेशन क्या है और Orbital की क्या है। तो सबसे पहले Orbit की डेफिनेशन हम देखते हैं। तो Orbit क्या है? It is a well defined circular path in which electrons are revolved. तो नील बोर के अकॉर्डिंग क्या होता है, एटम के सेंटर में पॉजिटिवली चार्ज न्यूक्लियस होता है जिसके अराउंड बहुत सारे क्या होते हैं, सर्कुलर सेल्स होते हैं जिनको नील, जिनको Orbit कहा जाता है या एनर्जी लेवल्स कहा जाता है। उन एनर्जी लेवल्स में इलेक्ट्रॉन क्या करते हैं, मूव करते हैं। उन सर्कुलर पाथ में इलेक्ट्रॉन क्या करते हैं, रिवॉल्व करते हैं, तो उनको हम कहते हैं Orbit. तो जनरली ये कोई न्यूक्लियस है और न्यूक्लियस के अराउंड जो भी हमारे सर्कुलर पाथ हैं जिनमें कि इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व होता है, इन पाथ्स को हम कहते हैं Orbit एंड एनर्जी लेवल। अब हम देखते हैं Orbital की definition. It is a three D region in the space around the nucleus in which the probability of finding an electron is maximum. तो ये पॉइंट इलेक्ट्रॉन के थ्री डी पाथ को बताता है, यानी कि जो नील बोर ने Orbit कंसेप्ट दिया था वो केवल टू डायमेंशनल था, वो टू डायमेंशनल सर्कुलर पाथ की बात करता था कि इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस के अराउंड केवल एक सर्कल में मूव करते हैं जो कि एक टू डायमेंशनल पाथ है। तो इस कंसेप्ट के अकॉर्डिंग जो इलेक्ट्रॉन होता है वो टू डी सर्कुलर पाथ में ना घूमकर एक थ्री डी रीजन में रहता है न्यूक्लियस के अराउंड, जहाँ पे इलेक्ट्रॉन फाइंडिंग प्रोबेबिलिटी क्या होती है, मैक्सिमम होती है। सपोज ये कोई एटम है जिसका ये न्यूक्लियस है, तो न्यूक्लियस के अराउंड हम कोई सर्कुलर पाथ नहीं बनाएँगे, बल्कि हम ये कहेंगे कि न्यूक्लियस के अराउंड जो है ये एक थ्री डी रीजन होगा जिसमें इलेक्ट्रॉन फाइंडिंग प्रोबेबिलिटी क्या होगी, मैक्सिमम होगी। तो थ्री डी में इलेक्ट्रॉन क्या करेगा, मूव करेगा। जैसे कि इलेक्ट्रॉन एक पर्टिकुलर सर्कल में ना घूम के वो ऐसे भी सर वो ऐसे भी घूम सकता है, वो ऐसे भी रिवॉल्व कर सकता है और वो ऐसे भी रिवॉल्व कर सकता है। तो उसके डिफरेंट डायरेक्शन हो सकती हैं, वो थ्री डायमेंशन में यानी कि वो थ्री डी स्पेस में प्रेजेंट रहेगा। तो Orbital कंसेप्ट के अकॉर्डिंग इलेक्ट्रॉन जो है वो सर्कुलर पाथ में घूमने की बजाय न्यूक्लियस के अराउंड डिफरेंट डिफरेंट डायरेक्शन में घूम सकता है। वो न्यूक्लियस के अराउंड ऐसे भी घूम सकता है, वो ऐसे भी घूम सकता है और ऐसे भी घूम सकता है। तो इलेक्ट्रॉन इस तरीके से थ्री डी में रिवॉल्व करता है डिफरेंट Orbital में, ना कि Orbit में। तो नील बोर ने जो अपना Orbit कंसेप्ट दिया था अपने पोस्टुलेट, अपनी एटॉमिक थ्योरी में, वो बाद में फेल हो गया था। हाइजेनबर्ग ने Orbit कंसेप्ट को बिल्कुल रॉन्ग प्रूफ कर दिया था, तो इसीलिए न्यू कंसेप्ट जो आया वो आया Orbital. तो ये Orbital की डेफिनेशन है। अब हम लेंगे इसका सेकंड डिफरेंस, जो हम इसके डेजिग्नेशन को लेके कि Orbit के लिए क्या डेजिग्नेशन दी जाती है और Orbital को काहे से डेजिग्नेट किया जाता है। तो सेकंड पॉइंट है it is denoted by K L M N and so on. मैंने आपको बोर के एटॉमिक मॉडल में बताया था कि न्यूक्लियस के अराउंड जो डिफरेंट डिफरेंट सर्कुलर पाथ होते हैं इनको हम Orbit या एनर्जी सेल कहते हैं और इनको डिफरेंट डिफरेंट अल्फाबेट से क्या करते हैं, डिनोट करते हैं। और इसके अलावा हम इनको नंबर से भी डिनोट करते हैं। जैसे के सेल जो है वो न्यूक्लियस के पास की फर्स्ट सेल है, तो के को हम वन भी कहेंगे, फर्स्ट सेल कहेंगे, एल को हम सेकेंड सेल कहेंगे, एम को हम थर्ड सेल कहेंगे और एन को हम कौन सी सेल कहेंगे, fourth cell and so on. तो ये जो है ऐसे ही इनफाइनाइट तक चलते रहेंगे। तो किसी भी एटम के अराउंड जो है इनफाइनाइट एनर्जी लेवल या Orbit हो सकते हैं। कभी भी एन की वैल्यू जीरो के इक्वल नहीं होगी, ये वन से लेके इनफाइनाइट तक चलती रहेगी। तो डेजिग्नेशन मीन्स होता है कि हम Orbit को या Orbital को किस से डेजिग्नेट करते हैं, उनको काहे से डिनोट करते हैं, तो उसको हम कहेंगे डेजिग्नेशन। तो सेल्स हमारी हो गई K L M N and so on, और इनको हम नंबर्स में one two three four and so on भी लिख सकते हैं। अब बात आती है Orbital की, तो Orbital को डिनोट किया जाता है it is designated by S P D F G H, यानी कि Orbital को डिनोट किया जाता है S P D F G H से। अब ये जो होते हैं ये Orbital को डिनोट करेंगे। इसमें एस का मीन्स होता है शार्प, पी का मतलब होता है प्रिंसिपल, डी का मतलब होता है डिफ्यूज, एफ का मतलब होता है फंडामेंटल। और जी और एच के अभी कोई डेजिग्नेशन नहीं आए हैं, क्योंकि अभी जो हमारी पीरियोडिक टेबल है वो केवल एफ ब्लॉक तक ही वो केवल एफ ब्लॉक तक ही अवेलेबल है, क्योंकि अभी तक पीरियोडिक टेबल में ऑलमोस्ट 120 एलिमेंट्स ही डिस्कवर हो पाए हैं जिनके इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन एफ सबसेल तक ही क्या किए जाते हैं, फिल किए जाते हैं। तो इसलिए हमारी पीरियोडिक टेबल भी एफ सबसेल तक ही लिमिटेड है। और जो हमारे Orbital हैं वो भी केवल एस पी डी एफ तक ही अभी इनमें इलेक्ट्रॉन की फिलिंग की गई है। तो जी एंड एच अभी यूज नहीं हुए हैं, तो मे बी आगे जब न्यू एलिमेंट्स की डिस्कवरी होगी तब जाके हम इन सबसेल्स को, तब जाके हम इन ऑर्बिटल्स में जी एंड एच में भी इलेक्ट्रॉन्स की क्या करेंगे, फिलिंग करेंगे। ऑर्बिटल्स को हम S P D F G H से डिनोट करते हैं एंड Orbit को हम के एल एम एन से क्या करते हैं, डिनोट करते हैं। तो ये था सेकंड पॉइंट। अब हम लेते हैं इसका थर्ड पॉइंट, जिसमें हम बात करेंगे डायरेक्शन की, कि Orbit और Orbital की डायरेक्शन कैसी होती है, वो डायरेक्शनल होते हैं या नॉन डायरेक्शनल होते हैं। तो Orbit तो Orbit की अगर हम बात करें तो orbits are non directional. Generally जो Orbit होते हैं उनकी कोई डायरेक्शन नहीं होती। हमें दिखाई दे रहा है कि किसी एटम में ये न्यूक्लियस के अराउंड जो सर्कुलर पाथ हैं ये ही Orbit हैं। अगर ये सर्कुलर हैं तो इनकी कोई एक पर्टिकुलर डायरेक्शन तो इनकी कोई पर्टिकुलर डायरेक्शन नहीं होगी। तो ये क्या होंगे? नॉन डायरेक्शनल होंगे, क्योंकि बोर ने कहा कि न्यूक्लियस के अराउंड केवल सर्कुलर पाथ में ही इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व करेगा और उन्हीं को Orbit कहा जाता है। तो Orbit सर्कुलर होने की वजह से क्या होते हैं? नॉन डायरेक्शनल होते हैं, इनकी कोई डायरेक्शन नहीं होती है। बट ऑर्बिटल्स जो होते हैं वो डायरेक्शनल होते हैं मेनली। अब हम यहाँ पे देखें तो ये कह रहा है except S orbital all orbitals are directional in nature. केवल एस Orbital को अगर हम छोड़ दें तो एस के अलावा जितने भी Orbital होते हैं वो सारे डायरेक्शनल होते हैं, क्योंकि एस जो होता है एस का शेप होता है स्फेरिकल, तो एस में स्फेरिकल शेप होने की वजह से इसकी कोई डायरेक्शन नहीं होती है। बाकी जो हमारे पी के Orbital हैं, पी के तीन Orbital होते हैं, P X, P Y and P Z. It means कि इसमें जो हमारे शेप होंगे वो या तो एक्स डायमेंशन में होंगे या वाई में होंगे या जेड में होंगे। और पी का जो शेप होता है वो डम्बल शेप होता है, तो इसमें जो डम्बल बनेंगे वो अगर एक्स डायमेंशन में डम्बल बन रहे हैं तो हम इसको पी एक्स कह देंगे, और अगर यही डम्बल हम वाई एक्सिस में बना दें तो ये क्या कहलाएगा? पी वाई कहलाएगा। और अगर हम इसी डम्बल को जेड में बना दें तो ये क्या कहलाएगा? पी जेड कहलाएगा। यानी कि पी के जो डम्बल शेप होता है वो भी क्या होता है? डायरेक्शनल होता है। वो एक्स वाई जेड के अलोंग क्या करता है? एग्जिस्ट करता है। अब इसके अलावा डी Orbital है, डी का शेप डबल डम्बल होता है, तो उसमें भी D X Y D Y Z D Z X D X square minus Y square and D Z square, five orbital होते हैं, जिनमें डबल डम्बल जो है वो between the axis and along the axis क्या करते हैं? एग्जिस्ट करते हैं। तो, तो फर्स्ट के तीन में D X Y D Y Z D Z X में ये बिटवीन the axis रहते हैं दोनों डम्बल, और D X square minus Y square and D Z square में ये double dumbbell along the axis होते हैं, यानी कि एक्सिस में ही ये क्या होते हैं? एग्जिस्ट करते हैं। अब एफ Orbital को देखें तो एफ Orbital का भी शेप होता है, वो भी डायरेक्शनल होता है, तो उसका जो होता है कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर होता है, यानी कि काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड स्ट्रक्चर है जिसको हम नॉर्मली ड्रॉ नहीं कर सकते हैं, जिसको हम नॉर्मली ड्रॉ नहीं कर सकते हैं। तो एफ का शेप भी कॉम्प्लेक्स होता है और डायरेक्शनल होता है। तो Orbital एस को छोड़कर सारे ऑर्बिटल्स क्या होते हैं? डायरेक्शनल होते हैं, जबकि ऑर्बिट्स जो होते हैं वो केवल सर्कुलर पाथ होते हैं, तो वो क्या होते हैं? नॉन डायरेक्शनल होते हैं। तो अब हम देखते हैं इसका पॉइंट नंबर फोर जो बात करता है मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन एकोमोडेशन की, कि Orbit में कितने मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन हो सकते हैं और Orbital में और Orbital में कितने मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन हो सकते हैं। तो अगर हम बात करें Orbit में प्रेजेंट मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन की, तो यहाँ पे लगता है टू एन स्क्वायर रूल, जिसमें एन जो होगा वो नंबर ऑफ क्या होगी, सेल होगी या Orbit होगी। कि अगर हम के सेल ले रहे हैं तो हम एन की वैल्यू वन रखेंगे, तो यहाँ पे जो एन होगा वो one two three so on, यानी कि नंबर ऑफ Orbit जो भी होगी उसकी वैल्यू हम एन की जगह पुट करेंगे। तो टू एन स्क्वायर रूल से हम नंबर ऑफ मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन्स निकालेंगे किसमें, Orbit में। जैसे अगर हम फर्स्ट Orbit की बात कर रहे हैं तो टू एन स्क्वायर में हम टू इंटू वन का स्क्वायर रखेंगे, एन इक्वल टू वन रखेंगे फर्स्ट सेल के लिए, तो ये हो जाएगा टू इलेक्ट्रॉन्स। और अगर हम सेकेंड सेल की बात करें तो ये हो जाएगा टू इंटू टू का स्क्वायर, यानी कि एट इलेक्ट्रॉन्स। और अगर हम बात करते हैं थर्ड सेल की तो ये हो जाएगा टू इंटू थ्री का स्क्वायर, यानी कि एटीन इलेक्ट्रॉन्स, एटीन इलेक्ट्रॉन्स। तो अगर हम बात करते हैं फोर्थ Orbital की तो एन की वैल्यू फोर रख देंगे तो ये हो जाएगा थर्टी टू इलेक्ट्रॉन। तो किसी, तो न्यूक्लियस के अराउंड जो डिफरेंट ऑर्बिट्स हो, तो न्यूक्लियस के अराउंड जो डिफरेंट ऑर्बिट्स होती हैं के एल एम एन या वन टू थ्री फोर, तो उन ऑर्बिट्स में मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होंगे। फर्स्ट Orbit में टू, सेकेंड Orbit में एट, थर्ड Orbit में एटीन, फोर्थ Orbit में थर्टी टू। तो इतने ही इलेक्ट्रॉन उन Orbit में पर्टिकुलर हो सकते हैं, इससे ज़्यादा नहीं। तो ये मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन एकोमोडेशन होगा डिफरेंट सेल का अराउंड द न्यूक्लियस. अगर हम Orbital की बात करें तो एक Orbital में मैक्सिमम कितने इलेक्ट्रॉन रह सकते हैं? An orbital can accommodate a maximum of two electrons, यानी कि एक Orbital में कभी भी दो से ज़्यादा इलेक्ट्रॉन नहीं रह सकते हैं। इसमें जो दो इलेक्ट्रॉन होते हैं वो एक दूसरे के एंटी पैरेलल स्पिन में भरे जाते हैं, तो वो एक दूसरे के हमेशा अपोजिट फिल किए जाते हैं। तो जैसे यहाँ पे मैंने लिया है एस Orbital, तो एस Orbital में एक Orbital होता है, तो यहाँ पे हम एक Orbital शो करेंगे और मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन कितने होंगे, टू। एंड पी Orbital में one two three three orbital होंगे, P X P Y and P Z. तो हर Orbital में दो दो इलेक्ट्रॉन होंगे। ऐसे ही हम डी Orbital लेंगे, डी में फाइव Orbital होते हैं, जिसमें क्या होगा, टू इलेक्ट्रॉन ईच Orbital में यहाँ पे प्रेजेंट होंगे। तो हम कह सकते हैं कि Orbital में मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन्स जो हो सकते हैं वो केवल टू हो सकते हैं, टू से ज़्यादा नहीं। जबकि Orbit में इस रूल के अकॉर्डिंग ये इलेक्ट्रॉन जो हैं डिफरेंट डिफरेंट Orbit में इनकी जो मैक्सिमम वैल्यू होगी वो क्या होगी, डिफरेंट होगी। जैसे सबसे इनर सेल में टू हैं, फिर एल में एट हैं, फिर एम में एटीन है, फिर एन में थर्टी टू है, एंड सो ऑन, ऐसे ही चलता जाएगा। तो हम इस रूल को यहाँ पे अप्लाई करते चलेंगे। तो ये था तो ये था पॉइंट नंबर फोर। तो अब हम बात करते हैं इसके फिफ्थ पॉइंट की, जो कहता है it represent planar motion और 2D motion of electrons around the nucleus. हमें ये तो पता है कि न्यूक्लियस के चारों ओर जो सर्कुलर पाथ होते हैं वही Orbit है। तो सर्कल जो होता है वो टू डायमेंशनल होता है, एक प्लेन होता है। तो अगर कोई इलेक्ट्रॉन उन प्लेन में, उस सर्कल में क्या करेगा, रिवॉल्व करेगा, तो उसका मोशन भी कौन सा कहलाएगा, टू डायमेंशनल मोशन, जिसको हम कहते हैं प्लेनर मोशन। तो टू डायमेंशन यहाँ पे प्लेन को शो कर रहा है और इलेक्ट्रॉन का जो मोशन होगा वो क्या हो जाएगा, टू डायमेंशनल मोशन। तो अगर Orbital की बात करें तो it represent rotational motion of electron around the nucleus. तो यहाँ पे जो इलेक्ट्रॉन शो करेंगे वो रोटेशनल मोशन शो करेंगे अराउंड द न्यूक्लियस, यानी कि न्यूक्लियस के अराउंड जो थ्री डी स्पेस होगा उस थ्री डी रीजन में जो इलेक्ट्रॉन होंगे वो रोटेशनल मोशन करते हैं। तो इस पॉइंट से क्या कंक्लूजन निकला कि जो Orbit होते हैं वो टू डायमेंशनल होते हैं और उसमें रिवॉल्व करने वाला इलेक्ट्रॉन भी प्लेनर और टू डायमेंशनल मोशन करता है, जबकि जो हमारे Orbital होते हैं वो थ्री डी होते हैं, वो न्यूक्लियस के स्पेस में प्रेजेंट रीजन होता है जिसमें इलेक्ट्रॉन जो है वो रोटेशनल थ्री डी मोशन करता है। तो अब हम देखते हैं इसका sixth and last point, the revolution of an electron in an orbit is against the Heisenberg uncertainty principle. तो हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल क्या है, पहली बात तो ये है। तो हाइजेनबर्ग कहता है किसी मूविंग इलेक्ट्रॉन की पोजीशन और उसके मोमेंटम यानी कि वेलोसिटी को हम साइमल्टेनियसली यानी कि एक साथ हम डिटरमाइन नहीं कर सकते हैं। इस प्रिंसिपल को हम आगे डिस्कस करेंगे। तो अब ये क्या कह रहा है कि जो Orbit होते हैं जिनमें कि इलेक्ट्रॉन रिवॉल्यूशन करता है जिन Orbit में, वो हाइजेनबर्ग प्रिंसिपल के अगेंस्ट करता है, क्योंकि नील बोर ने पहले अपना Orbit कंसेप्ट दिया था जिसके अकॉर्डिंग इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व कर रहे थे। बाद में जो वेव मैकेनिकल थ्योरी आई थी तो उसके अकॉर्डिंग हाइजेनबर्ग ने अपना एक प्रिंसिपल दिया था जिसमें बात हुई थी एक मूविंग चार्ज पार्टिकल की कि अगर कोई मूविंग पार्टिकल चार्ज किसी अपोजिट न्यूक्लियस के चारों ओर रिवॉल्व कर रहा हो तो उस मूविंग इलेक्ट्रॉन की पोजीशन और उसकी वेलोसिटी को एक साथ हम डिटरमाइन नहीं कर सकते हैं, ऐसा पॉसिबल नहीं है। बट बोर के अकॉर्डिंग जो Orbit हैं उन Orbit में इलेक्ट्रॉन की पोजीशन और वेलोसिटी को हम एक साथ डिटरमाइन कर सकते हैं। तो ये कंसेप्ट पूरी तरीके से फेल हो गया नील बोर का कि मूविंग इलेक्ट्रॉन की वेलोसिटी और पोजीशन को हम एक साथ कैलकुलेट कर सकते हैं, क्योंकि वो एक सर्कुलर पाथ में मूव कर रहे हैं जिसका मीनिंग है कि हम दोनों को एक साथ साइमल्टेनियसली, कि हम दोनों को साइमल्टेनियसली कैलकुलेट कर सकते हैं। बट ये हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल बाद में आया था जो वेव मैकेनिकल थ्योरी के अकॉर्डिंग था, और नील बोर के Orbit कंसेप्ट को ये क्या करता है, फेल करता है। तो हम कह सकते हैं कि Orbit जो होता है वो हाइजेनबर्ग के अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल को फॉलो नहीं करता है, उसके अगेंस्ट वो बात करता है मूविंग इलेक्ट्रॉन की। बट अगर हम Orbital की बात करें, it is accordance to uncertainty principle. तो ये हाइजेनबर्ग के अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल को पूरी तरीके से क्या करता है, फॉलो करता है और उसके अकॉर्डेंस ये Orbital कंसेप्ट दिया गया। तो ये थे Orbit and Orbital में कुछ मेन डिफरेंसेस। I hope आपको ये टॉपिक समझ आ गया होगा। अगर इससे रिलेटेड आपको कोई डाउट्स हो तो आप मुझे कमेंट करके बताइएगा।